उपर बना गहरा दबाव अब चकरवर्ती तुफान में तबदील होने जा रहा है मोसम विभाग के मुताबिक ये गहरा दबाव शनिवार शाम तक चकरवर्ती तुफान में बदल सकता है और 26 मई की रात को पच्चिम बंगाल और बंगलादेश के समुद्र तटो पर दस्तक दे सकता है मचवारों को सोंबार सुभा तक बंगाल की खाड़ी में नहीं जाने की चेतावली दी गई है जिन इलाकों में तुफान का जादा सर दिख सकता है महा एतियांत अंडी आरेफ की टीम तैनात की गई है आर्मी और नेवी भी अलट पर है अगर तुफान का सर यूपी बिहार दिल्ली समेट उत्तर भारत में भी बारिश हो सकती है तो लोगों को भीशर गर्मी से थोड़ी राहत मिल सकती है बंगाल की खाड़ी में बन रहा चकरवर्ती तुफान 110-120 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से दस्तक दे सकता है ये 135 किलोमीटर प्रती घंटे तक की रफ्तार पकड़ सकता है मौसम विभाग ने 26-27 मई को पश्चिम बंगाल और उत्रय उडिशा के तट्य जिलो में अत्यधिक भारी बारिश की चेतामनी चारी की है पूर्व उत्तर भारत के कुछ हिस्सों में 27-28 मई को अत्यधिक बारिश हो सकती है फान के दस्तक देने के समय समुद्र में 1.5 मीटर उची लहरे उटने की आशंका है जिससे तट्य पश्चिम बंगाल और बंगलादेश के निचले इलाके डूग सकते है मौसम विभाग ने मचवारों को 27 मई की सुबा तक बंगाल की खारी के उत्तर भाग में समुद्र में ना जाने की चेताब निदी है मौसम विभाग ने 26 और 27 मई को पश्चिम बंगाल के तर्टे जिलो दक्षिन और उत्तर 24 पर गना के लिए रेड अलट जारी किया है यहां कुछ जगाहों पर भारी बारिश होने का नुमान है IMD ने 26 और 27 मई के लिए कॉलकता, हावडा, नदिया और जिलो के लिए औरेंज अलट भी चारी कर दिया है जिसमें 80-90 कीमी प्रती घंटे की गती से हवा चलने और 100 कीमी प्रती घंटे की गती तक पहुचने के साथ-साथ एक या दो स्थानों पर भारी बारिश की चेतावनी दी गई है तटके निकट रहने वालों को मौसम के पूर्व अनुमान के अनुसार तयार करने और 27 माई तक घर के अंदर रहने की सला दी गई है आई-मदी ने 26-27 माई को इस्थाने स्थर पर बार बिजली लाइनों, फसलों और बागों को नुकसान की भी चेतावनी दी है चकरवर्ती से निपटने की तयारियों को लेकर एक दिन पहले शुकरवार को कैबिनेट सचीव राजीव गोबा की अध्यक्षता में बैठक हुई कैबिनेट सचीव ने पश्चिम बंगाल सरकार को आशवाशन देते हुए कहा कि इस स्तिथी से निपटने के लिए सभी केंद्रे एजंसिया पूरी तरह से अलर्ट पर हैं और सहायता के लिए उपलब्द रहेंगी इसके चलते अंडियारेफ ने बारा टीमो को तैनात किया है वहीं पांच वातेरिक टीमो को स्टैंडबाई रखा गया है कैबिनेट सचीव ने जोर दे कर कहा कि राज्य सरकार और केंद्रे एजंसियों द्वारा सभी आवेशक निवारप और एतियाती कदम उठाई जाएंगे इसका उद्देशत जीवन की हानी को शूने रखना और बिजली और दूर सनरचना जैसे संपत्ति को बुनियादी धाचे को नुकसान को कम करना होना चाहिए साथ ही नुकसान के मामले में आवेशक सेवाव को कम से कम समय में बेहाल किया जाना चाहिए उन्होंने कहा कि ये सुनीचित किया जाना चाहिए कि समुंदर में मचवारों को वापस बुलाया जाए और समवेदना शील्ड इलाकों से लोगों को समय पर निकाला जाए उन्होंने पश्चिम बंगाल सरकार से चकरवर्टी तुफान से प्रभावित होने वाले संभावित छेतरों को बड़े होल्डिंग लगानी की समिक्षा करने को कहा है ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहें